नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम Nifty and bank Nifty के बारे में, दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कल का ट्रेडिंग सेशन हमारे लिए कैसा रह सकता है, क्योंकि कल से कह सकते हैं नई सीरीज स्टार्ट होगी, नया डाटा है, तो जाहिर सी बात है मार्केट का क्या व्यू रहेगा, कैसा सेंटीमेंट रहेगा, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं ग्लोबल मार्केट की। ग्लोबल मार्केट में कह सकते हैं स्टेबिलिटी है और डाउ फ्यूचर करंटली 100 पॉइंट ऊपर कामकाज कर रहा है। यहाँ पे अगर आप देखोगे यहाँ पे इंडेक्सेस फ्यूचर्स में 100 पॉइंट डाउ फ्यूचर ऊपर है और नैस्डैक फ्यूचर करीब 46 पॉइंट ऊपर है। हमारा मार्केट की छुट्टी थी। डेक्स अगर देखा जाए तो कह सकते हैं 15 पॉइंट ऊपर कामकाज कर रहा है। कैक फिटसी भी ऑलमोस्ट फ्लैट से ही हैं, कोई ज़्यादा बड़ी इनमें पॉजिटिविटी ना ज़्यादा नेगेटिविटी हमें देखने को मिल रही है। अपने मार्केट में देखें, देखो यहाँ पे नैस्डैक पे आप थोड़ा सा फोकस रखिएगा क्योंकि नैस्डैक में ही सबसे इम्पॉर्टेंट रैली रहेगी जो भी रहेगी। अब नैस्डैक के लिए देखो यहाँ पे आपको थोड़ा सा अगर ध्यान दोगे आप, यहाँ से ये वन वे रैली आई, ठीक है, फिर आपका ये करेक्शन आया, ये पुल बैक हुआ, फिर ये करेक्शन और फिर ये पुल बैक। अब यहाँ पे इस लेवल, ये लेवल इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, क्योंकि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में ये इसको क्रॉस नहीं कर पाया है। इसके ऊपर सस्टेन किया, यानी इस लेवल के ऊपर का सस्टेन किया, लेवल कौन सा है 15,000, 15,000 के ऊपर सस्टेन किया तो फिर ये दोबारा से मोमेंटम पकड़ना स्टार्ट कर देगा। और अगर ये 15,000 के ऊपर सस्टेन नहीं कर पाया तो हो सकता है यहाँ पे ये थोड़ा सा और टाइम पास करे, ठीक है। और टाइम पास करते हैं मैं हो सकता है ये इस लेवल को भी टेस्ट कर ले, बट ये इंपॉर्टेंट लेवल होगा, इसके ऊपर निकलने के निकलेगा तो फिर अनदर 500 पॉइंट की रैली देखने को मिलेगी। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। तो बेसिकली क्या है, ये एक रेंज बन गई है, इस रेंज में ये टाइम पास करने की कोशिश करेगा, ठीक है। अपने मार्केट में चलते हैं, देखते हैं क्या वो सीन है। क्लियरिटी आपको दिख रही है, यहाँ से मोमेंटम बनना स्टार्ट हुआ था, ठीक है। ये पहला मोमेंटम हुआ, इसका रिट्रेसमेंट, फिर दूसरा मोमेंटम हुआ, ये ऑलमोस्ट पूरा स्ट्रेच हुआ, फिर उसका रिट्रेसमेंट, फिर ये मोमेंटम हुआ, फिर ये रिट्रेसमेंट, फिर ये मोमेंटम, फिर ये रिट्रेसमेंट, फिर ये मोमेंटम, ये रिट्रेसमेंट और ये फर्दर मोमेंटम। अगर आप थोड़ा सा गौर करोगे तो जो प्राइस एक्शन है वो पॉजिटिव चल रहा है डे चार्ट पे, क्योंकि कोई भी लो अभी तक ब्रेक नहीं हुए हैं। अगर आप देखोगे क्लोजिंग बेसिस पे कोई भी लो, ये भी इवन ये वाला लो भी ब्रेक नहीं हुए हैं। तो जो प्राइस एक्शन है वो बिल्कुल पॉजिटिव बना हुआ है Nifty का। और फिलहाल जो Nifty की कंडीशन है वो कैसी है, बिल्कुल यहाँ पे पॉजिटिव साइड पे Nifty रिएक्ट करता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। bank Nifty की तरफ चलते हैं तो bank Nifty में भी आप देखोगे तो जो प्राइस एक्शन है bank Nifty का वो यहाँ पे कंसोलिडेशन वाला बन चुका है आके। जब यहाँ से ये एक रैली हुई, ये रिट्रेसमेंट, ये रैली, ये रिट्रेसमेंट, उसके बाद यहाँ पे इसने ये टाइम पास करना स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। अब ये जो bank Nifty का चार्ट है, ये ऐसा ही सिमिलर चार्ट आपको एक इंडेक्स का ग्लोबल का मैं आपको दिखाता हूँ, जिससे थोड़ा सा आपको आइडिया मिल सकता है, ठीक है। यहाँ पे चलते हैं, यहाँ पे देखो इंडेक्सेस फ्यूचर्स में जाता हूँ मैं और आपको डेक्स का चार्ट दिखाता हूँ। डेक्स का चार्ट और bank Nifty का चार्ट लगभग लगभग सेम है। अगर आप देखोगे थोड़ा सा वन ईयर पे चले जाइए, यहाँ पे फाइव ईयर्स पे तो वन ईयर पे ही जाना पड़ेगा हमें। थोड़ा सा डे चार्ट बड़ा चाहिए मेरे को, ठीक है। हाँ, ये देखो यहाँ पे ये कंसोलिडेशन हुआ, ठीक है, ये ब्रेकआउट, फिर रिट्रेसमेंट हुआ, फिर हम कंसोलिडेशन में चले गए, ठीक है, फिर डेक्स कंसोलिडेशन, फिर ब्रेकआउट, फिर नीचे आ गया, फिर कंसोलिडेशन में चला गया है। तो आप देखोगे यहाँ पे सेम bank Nifty भी आपका यही कर रहा है। आप देखोगे यहाँ पे देखो ये आपका कंसोलिडेशन, ये ब्रेकआउट, फिर इसी चैनल में आ गया, ठीक है, फिर इस चैनल में ये दोबारा से ट्रेड करने लग गया, फिर ये ब्रेकआउट है, अब ये दोबारा से हो सकता है इस चैनल में आ जाए, ठीक है। अब सारी कहानी एक चीज़ पे ध्यान रखिएगा, अगर आप मतलब जैसे कि बहुत से लोग बाइंग करना बहुत पसंद करते हैं, बहुत से लोग सेलिंग करना पसंद करते हैं, ऐसे बहुत कम लोग होते हैं जो बाइंग और सेलिंग दोनों इक्वली साइड पे कर लें, मतलब जिसका व्यू मार्केट को देख के आ, नहीं मैं आज बाय ही करूँगा और कॉन्फिडेंस के साथ बात बाय करूँगा, या फिर मैं सेलिंग करूँगा तो कॉन्फिडेंस के साथ सेलिंग करूँगा, मतलब दोनों साइड का व्यू कोई भी एक पर्टिकुलर स्पेसिफाइड लेके नहीं चलता। क्योंकि जैसे कि ज़्यादातर जैसे मैं हूँ, मेरे को शॉर्टिंग करना ज़्यादा पसंद आता है रादर देन बाइंग करना। क्यों? क्योंकि उसके पीछे का रीज़न होता है जब भी मार्केट गिरता है तो थोड़ा शार्प गिरता है, जिसमें क्या होता है जो प्रीमियम होते हैं पुट साइड के वो बहुत तेज़ी से जंप करते हैं, because Vicks बढ़ता है तो एक एक्स्ट्रा बेनिफिट यहाँ पे आपको पुट साइड के प्रीमियम में जंप का मिलता है, जिसका फ़ायदा आपको मिलता है। दूसरी चीज़ है बाइंग का मार्केट थोड़ा सा स्लो धीरे धीरे ऊपर जाता है, बट सेलिंग आपकी फास्ट आती है, तो क्या होता है कि आपको एक शॉर्ट टर्म में एक अच्छा पैसा यहाँ पे बन जाता है। दूसरी चीज़ है, अगर आप थोड़ा सा सिनेरियो देखोगे तो पिछले तीन साल में क्या हुआ है, जो सेलिंग मार्केट है ना वो बहुत ज़्यादा शॉर्टर टर्म के लिए रह गया है, ठीक है ना। सेलिंग मार्केट बहुत शॉर्टर टर्म के लिए रह गया है और बाइंग मार्केट लंबे समय के लिए रह गया है। तो होता क्या है कि बाइंग मार्केट जैसे ही आएगा तो क्या होगा, विक्स आपका ड्रास्टिकली ड्रॉप होता है, जिसकी वजह से लोग पैसे नहीं बना पाते हैं। तो रीज़न क्या होता है, जैसे कि यहाँ पे आप देखो मार्केट को यहाँ से ऑलमोस्ट यहाँ आने में टाइम तो लगा, लेकिन इसमें सेलिंग आप देखो, ये एक सेलिंग हुई, ये सेलिंग हुई, ये सेलिंग हुई, ये सेलिंग हुई, बाकी ज़्यादातर टाइम मार्केट ने क्या किया, टाइम पास किया, ठीक है। आप देखो यहाँ पे तो हुआ क्या, सेलिंग में आपका तीन दिन गिरा मार्केट, यहाँ पे आपको पैसा मिल गया, उसके बाद आपका ये मार्केट टाइम पास चला गया। लेकिन बाइंग में क्या होता है, मार्केट धीरे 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 ये ऊपर जाता जाता है और ऊपर जाके आपका ये टाइम पास कर रहा है, ठीक है ना। तो बाइंग में आपका जो टाइम पास एरिया होगा ना वो बहुत ज़्यादा होगा रदर देन सेलिंग में। सेलिंग में आपका देख रहे हो यहाँ पे कितने जी छः सात दिन इसने टाइम पास किया, उसके बाद ड्रास्टिकली यहाँ पे ड्रॉप हुआ, ट्रेंड सस्टेन हुआ और एक बड़ी गिरावट देखने को मिली। बट बाइंग में ऐसा नहीं होता है। बाइंग में अगर ब्रेकआउट भी होगा ना तो उसके ब्रेकआउट के फेलियर बहुत ज़्यादा होते हैं। बाइंग का ब्रेकआउट पाँच में से सिर्फ दो बार सस्टेनेबल टारगेट दिखाई देता है, बाकी में वो फॉल्स फॉल्स ब्रेकआउट में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है।
बट ये तो साइकोलॉजी है अपनी अपनी है कि आपको किस साइड काम करना ज़्यादा पसंद आता है। बट हमारे मार्केट के लिए कल क्या हो सकता है इस चीज़ को हम समझते हैं। तो देखो Nifty 19,000 पे ट्रेड कर रहा है, जाहिर सी बात है। अब जो इम्पोर्टेंट लेवल है वो यही है कि क्या 19,000 के ऊपर क्लोजिंग आती है या नहीं आती है। देखो हायर साइड पे मैं बाय तो नहीं करूँगा, कुछ भी सेलिंग के लिए मेरे को अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो मैं डेफिनेटली सेल करूँगा, कल भी करूँगा और मंडे को भी करूँगा। कल वैसे मेरा नॉर्मली छुट्टी का प्लान है, अगर कुछ सिचुएशन बनती है मार्केट में कुछ एक्शन दिखता है तो करूँगा, नहीं तो मेरी कल तो छुट्टी है। बट मंडे डेफिनेटली यहाँ पे मैं ट्रेड करूँगा। कल मैं मॉर्निंग में ज़रूर ट्रेड करूँगा, कोई भी सेलिंग सेटअप बनेगा तो ज़रूर ट्रेड करूँगा, स्टॉप लॉस जाएगा बंद कर दूँगा, बस सिंपल सी चीज़ है। टारगेट मेरे पास थोड़े से डाउन साइड के बड़े हैं, इवन मैं अगले कंटिन्यू तीन चार दिन के लिए सेलिंग साइड के सेटअप ज़्यादा ढूंढूंगा। क्यों ढूंढूंगा? क्योंकि देखो मार्केट के पास एक गैप है, ठीक है, नीचे की तरफ ये आपको दिख रहा है, ये एक गैप है, ठीक है, और प्लस यहाँ पे भी एक गैप है, ये दिख रहा है। तो ये जब ये छोटे-छोटे जो ये गैप बने हुए हैं ना, ये गैप थोड़े से मार्केट के लिए क्या होते हैं, थोड़े से नेगेटिव होते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या है कि ये चीज़ सेलर और बायर दोनों को दिखती है। बायर को ऊपर से ये चीज़ का डर लगता है कि अगर मार्केट तेज़ी से नीचे आएगा तो उसके पास जगह बड़ी है गिरने के लिए, तो वो ज़्यादा एग्रेसिव ऊपर बाय करता नहीं है। तो ये जो गैप होते हैं ना, कभी भी एक ट्रेडिंग सेशन या दो ट्रेडिंग सेशन में पूरे फिल हो जाते हैं। इसका मतलब क्या है कि अगले एक हफ्ते में जब भी मार्केट गिरे तो वो आपको एक ड्रास्टिकली फॉल दिखा सकता है, ठीक है ना। तो वो चीज़ पे आपको ध्यान में रखना है, ठीक है ना। अगर ये वीकली को, अगर ये Nifty की क्लोजिंग 19,000 के ऊपर आने लगेगी तो फिर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं अराउंड 19,200, ठीक है। ये पॉइंट ध्यान में रखना, अगर 19,000 के ऊपर की क्लोजिंग आने लगती है तो। तो सबसे पहला जो मुद्दा है वो यही है कि क्या 19,000 के ऊपर क्लोजिंग आएगी या नहीं आएगी। अगर 19,000 के ऊपर क्लोजिंग आएगी तो हो सकता है ये जो गैप है ये आपको फिर 2-3 हफ्ते बाद फिल होते हुए दिखाई दे, अभी इस कंडीशन में ना हो। दूसरी चीज़ है, आपको यहाँ पे ये देखना है कि यहाँ पे बाइंग एग्जॉस्ट हो रही है, जैसे नीचे के लेवल पे सेलिंग एग्जॉस्ट हो रही थी, फिर ये बाउंस देखने को मिला। आप देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ से सेलिंग आई, ठीक है, पुल बैक आया, फिर सेलिंग आई, फिर पुल बैक आया, फिर सेलिंग आई, लेकिन अल्टीमेटली ये लो के नीचे मार्केट नहीं जा पाया, ठीक है ना। तो यहाँ पे सेलिंग एग्जॉस्ट हो गई, उसके बाद ये मोमेंटम हुआ। तो सेम चीज़ आपको यहाँ पे ऊपर साइड पे देखनी है कि यहाँ पे क्या होगा। जैसे ये मार्क कर लिया, मान लीजिए यहाँ से मार्केट क्या कर रहा है, यहाँ पे मार्केट ऊपर जा रहा है बट बाय नहीं जा पा रहा, नीचे सेलिंग के लिए आ रहा है, फिर ऊपर जा रहा है, फिर ऊपर नहीं जा पा रहा, फिर सेलिंग के लिए आ रहा है, फिर ऊपर जा रहा है, नीचे नहीं जा पा रहा, तब आप इसको सेल कर सकते हो। फिर ये डेफिनेटली आपको 100 से 150 पॉइंट का मोमेंटम डाउन साइड का दिखा देगा। तो ये लॉजिक आपको थोड़ा सा यहाँ पे समझाना था, इसीलिए यहाँ पे मैंने वीडियो ये बनाया, ठीक है। तो तो Nifty के लिए आप ध्यान रखो, Nifty के लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल है वो है अब आपका ये, ठीक है, 18,950, इसके नीचे ट्रेड करेगा तो मैं यहाँ पे नेगेटिव ही प्लान करूँगा। टारगेट मेरे पास है 18,826 का, ये टारगेट मेरे को यहाँ पे मिल सकता है, इसके लिए मैं यहाँ पे प्लान करूँगा। ऊपर बाइंग का फ़िलहाल मेरा कोई मूड नहीं है, क्योंकि बाइंग मैंने बोला ना कि हायर साइड पे जो बाइंग का सिनेरियो है वो थोड़ा सा स्लो है और ज़्यादा कोई एग्रेसिव है नहीं, तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं वेट करूँगा बाइंग के लिए। सेलिंग के लिए अगर मेरे को व्यू मिला तो डेफिनेटली मैं यहाँ पे सेल करूँगा, बट मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप खुलते ही कल सेल कर दो। बहुत सारे लोग इसी चीज़ को कमेंट करते रहते हैं कि आप, अ, सेलिंग के लिए बोलते हो, अरे यार मैंने परसों भी आपको बोला था कि डे हाई निकलेगा तो आप बाय करो करना, यहाँ पे भी बोला था मैंने डे हाई निकलेगा आप बाय करना, डे हाई निकला आप लोगों ने बाय किया, जिन लोगों ने किया उनको प्रॉफिट मिला। तो सिंपल सी चीज़ ये है कि मैं आपको व्यू वो बताता हूँ जहाँ पे आपको अपना जो ट्रेड आइडिया उसको चेंज करना है। जब तक इस हाई के नीचे था मार्केट तब तक नेगेटिव था, इस हाई के ऊपर सस्टेन कर गया पॉजिटिव हो गया, तो आपको अपना शॉर्ट से बाय साइड पे आ जाना चाहिए। तो वही चीज़ यहाँ पे है, जब इस लेवल के नीचे ट्रेड करेगा तो व्यू थोड़ा सा नेगेटिव होगा, प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, थोड़ा सा रिट्रेस कर सकता है, तो 18,824 का टारगेट ईजिली मिल सकता है। तो ये व्यू मेरा यहाँ पे है। bank Nifty में भी सेम चीज़ है। bank Nifty में अगर देखोगे 15 मिनट टाइम फ्रेम में इसने लाइफ नया लाइफ टाइम हाई तो हिट किया, ठीक है, लेकिन इसके ऊपर ये निकल नहीं पाया है, ठीक है। अगर 44,500 के ऊपर क्लोजिंग देना स्टार्ट करेगा तभी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये 45,000 का लेवल टच टेस्ट कर सकता है। अगर ये यहाँ पे टाइम पास, जैसे यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, यहाँ पे बाइंग तो आ रही है लेकिन बाइंग सस्टेन नहीं कर पा रही है, सेलिंग आ जाती है, बाइंग आ रही है सेलिंग नहीं सस्टेन, सेलिंग आ जाती है, ठीक है ना। तो सेम चीज़ इसके लिए 44,250 के नीचे निकलेगा तो हम यहाँ पे सेल करेंगे। पूरा एरिया है हमारे पास 43,750 तक का, ये टारगेट आप हमको देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो bank Nifty का व्यू समझ में आ गया, Nifty का व्यू समझ में आ गया, ये आप एप्लीकेबल कर सकते हो, एक दो दिन का व्यू है ये, ऐसा नहीं है इमीडिएटली आपको कल ही एप्लीकेबल करना है, बट ये दो तीन दिन का व्यू है जिस पे आप फोकस कर सकते हो। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।